गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC mukhya sevika के रिजल्ट को लेकर कि लेटेस्ट अपडेट क्या है, कब जारी होगा आपका रिजल्ट। तो रिजल्ट की उल्टी गिनती शुरू, इस दिन जारी होगा रिजल्ट। तो जो अपडेट है, जो लेटेस्ट अपडेट है आपके रिजल्ट को लेकर कि किस दिन जारी होगा, तो हम इस वीडियो में देखेंगे। और DV का नोटिस कब तक आपका जारी होगा और कब से शुरू होगा, ये भी, इस पर भी हम बात करेंगे। तो जो बहनों का इंतज़ार है आखिरकार वो जल्द ही समाप्त होने वाला है, क्योंकि काफ़ी समय से इनको अपनी रिजल्ट का इंतज़ार था, लेकिन कोर्ट केस की वजह से इनका रिजल्ट फंसा हुआ था। तो आखिरकार अब इनका जो रिजल्ट है, कोर्ट के हरे झंडे दिखाने के बाद अब इनका जो रिजल्ट है वो जल्द जारी होने वाला है। तो कब आपका रिजल्ट जारी होगा? तो आपका रिजल्ट नेक्स्ट सात से आठ दिनों में आपका जो रिजल्ट है वो जारी हो जाएगा। तो कल से लेकर के सात से आठ दिनों तक के बीच में आपका जो रिजल्ट है वो जारी हो सकता है। तो इक्कीस से अट्ठाईस नवंबर, इक्कीस से अट्ठाईस नवंबर के बीच में आपका जो रिजल्ट है वो जारी हो सकता है। तो जो लेटेस्ट अपडेट मिल रही है उसके अनुसार बस आपका जो इंतज़ार है वो जल्द ही समाप्त होने वाला है। तो कल से अट्ठाईस नवंबर के बीच में आपका जो रिजल्ट है वो जारी हो जाएगा। तो रिजल्ट जारी होने के बाद DV कब से होगा, तो आपका जो DV है, DV संबंधित जो डेट है वो आपको रिजल्ट में ही देखने को मिल सकती है। तो इक्कीस से अट्ठाईस नवंबर के बीच में आपका रिजल्ट आ जाएगा और रिजल्ट में ही आपकी DV से संबंधित डेट जारी हो सकती है। पूरी संभावना है, निन्यानवे परसेंट संभावना है कि आपकी DV की डेट आपके रिजल्ट के साथ ही दे दी जाएगी। और DV आपका कब होगा, तो दिसंबर में आपका DV शुरू होगा, दिसंबर में आपका DV भी करा लिया जाएगा, जो अपडेट मिल रही है उसके अनुसार। तो बस अब आपका जो इंतज़ार है वो जल्दी समाप्त होने वाला है। तो बस इन्हीं सात आठ, सात से आठ दिनों में आपका जो रिजल्ट है वो आयोग जारी कर देगा। तो DV में आपका जो प्रोसेस होता है, DV संबंधित जो भी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं उससे संबंधित भी वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगा। तो बस अब आप इंतज़ार, आपका जो इंतज़ार है वो जल्द ही समाप्त होने वाला है और फिर उसके बाद दिसंबर में आपका DV शुरू हो जाएगा। तो DV से रिलेटेड भी मैं वीडियो आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लीजिएगा, अगर आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।